कन्नौज से bjp के लोकसभा सांसद Subrat Pathak इस वक्त हमारे साथ मौजूद है बातचीत के लिए। सर, Samajwadi party लगातार 2024 को लेकर मंथन कर रही है, PDA पर आगे Akhilesh yadav बढ़ रहे हैं और पोस्टर भी लगाया गया है Samajwadi party कार्यालय के बाहर, जहां लिखा गया है कि इस बार PDA की सरकार।
देखो, ये ये कुछ भी करें और अब इनको इन, इनका जो है चरित्र उजागर हो गया है और आज जनता इनके ऊपर विश्वास नहीं करती, क्योंकि इन्होंने जिस प्रकार की राजनीति की आज इनको सब याद आ रहा है। आज ये जब ये मुख्यमंत्री थे तब इनको ये चीज़ें नहीं सोचना चाहिए था। तब तो आपने सिर्फ एक ही समाज का भला किया और एक ही समाज में वो लोग जो आपके इर्द गिर्द थे, आपके चेले चमचे थे, आपके नाते रिश्तेदार थे, इसके अलावा तो कोई आपको दिखा नहीं। आपने कहाँ आम लोगों के लिए काम किया। और आज पहली बार एक देश का प्रधानमंत्री जो कि पिछड़े समाज से आया है और जिसने वास्तव में गरीबी को जिया है, गरीबी से संघर्ष करके आया है वो व्यक्ति, और यही कारण है कि जिस प्रकार की भी योजनाएं आज हमारे केंद्र सरकार में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में बनी है, तो वो सारी की सारी योजनाएं कहीं कहीं ना कहीं गरीबों के उत्थान को लेकर हैं। तो आज एक पिछड़े एक प्रधानमंत्री को हटाने के लिए ये अगर PDA बनाते हैं तो इस हास्यास्पद है।
लेकिन Samajwadi party लगातार PDA की बात कर रही है, पोस्टर लगाए जा रहे हैं, 2024 को लेकर मंथन हो रहा है। इसके साथ ही एक वीडियो भी Samajwadi party ने जारी किया, एनिमेशन वीडियो, जिसमें दिखाया जा रहा है कि किस तरह Akhilesh yadav PDA के जरिए एनडीए को बाहर कर रहे हैं।
नहीं, देखो, अब उनका उनका तो सीधा सीधा है कि वो, वो उनके लिए जो जो कुछ भी है वो केवल और केवल एक संप्रदाय विशेष है। आपने यही कारण है कि आपने देखा होगा कि उन्होंने यूसीसी का विरोध शुरू कर दिया है। तो यूसीसी का विरोध करके आप कैसे आप इस प्रकार की बात कर सकते हो? अगर आप चाहते ही हो कि देश में अगर सभी लोग एक समान रहें और किसी प्रकार का अगला पिछड़ा दलित या अन्य किसी प्रकार का कोई भेदभाव ना हो, हिंदू मुस्लिम कोई भेदभाव ना हो, तो बहुत महत्वपूर्ण है कि यहाँ के ऊपर एक कानून की आवश्यकता है। क्योंकि यह नहीं हो सकता है कि एक संप्रदाय विशेष के लिए अलग कानून हो, दूसरे संप्रदाय के लिए अलग कानून हो। कोई शरिया को मानेगा और कोई शरिया को मनाने की बात करेगा और आप ऐसे लोगों का यदि समर्थन करोगे, कोई आतंकवाद को समर्थन करेगा आप उसका समर्थन करोगे, और कोई देश तोड़ने की बात करेगा आप उसका समर्थन करोगे, तो ये कहीं ना कहीं सबको दिखता है, सबको समझ में आता है।
एक और सवाल है कि विपक्षी दलों की पहली बैठक हुई पटना में, अब दूसरी बैठक भी होने वाली है, लेकिन उससे पहले जिस तरह से बयानबाजी सामने आ रहे हैं, UTTAR Pradesh के कांग्रेस अध्यक्ष है वो अकेले चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी की, आपको लगता है कि जिस तरह से बयान दिए जा रहे हैं ऐसे में संभव है कि गठबंधन 2024 को लेकर हो पाएगा?
नहीं, देखो, ये सारी लड़ाई मुसलमान वोट को लेकर है कि वो इकट्ठे भी होते हैं तो किसी प्रकार से यदि मुसलमान हमसे बिखर ना पावे। उनको लगता है कि कहीं ना कहीं इस देश में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को मुस्लिम वोट नहीं करता है, तो वो तमाम प्रकार से उनके बीच में ये लोग इस प्रकार का भेद भी करते हैं। तो लेकिन आज धीरे धीरे नौ सालों में समझ में आया है कि हमारी सरकार ने किसी प्रकार का कोई जाति संप्रदाय का भेद नहीं किया। हाँ, लेकिन यदि कोई गुंडा है, कोई आतंकवादी है, तो उस पर कार्रवाई हुई है, वो हर समाज के लोगों के ऊपर हुई है, चाहे वो किसी भी समाज का हो। तो आज ये भी चीज़ लोगों को समझ में आ रही है। तो कुल मिलाकर लेकिन आज भी इनके दिमाग में वही बात है कि किसी प्रकार से ये इस वोट का विभाजन ना होने पावे, हमारे पास आवे, हमारे पास आवे। और UTTAR PRADESH में तो कांग्रेस के अस्तित्व की चुनौती है, कांग्रेस का तो यहाँ पर कोई आधार ही नहीं है। और रही बात Samajwadi party, तो उसका अस्तित्व तभी तक है जब उसके साथ मुसलमान वोट है। यदि मुसलमान वोट कांग्रेस के साथ चला आएगा तो कांग्रेस मजबूत हो जाएगी। तो आज इसी को लेकर लड़ाई है और इसी को लेकर सब लोग एक दूसरे के ऊपर, चाहे वो गठबंधन कर रहे हो और चाहे UTTAR PRADESH में आप इस प्रकार की बात कर रहे हो।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।